Tripura की राजधानी अगरतला में इस वक्त मेरी मौजूदगी है। भारतीय जनता पार्टी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है। बीते पांच सालों की सरकार को अगले पांच साल के लिए फिर से कैसे लाया जाए, इसका पूरा दम भरा है आज BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda ने। इस वक्त हमारे साथ हैं। सर, बहुत स्वागत है aaj tak पर आपका। पूरी मेहनत हो रही है Tripura जीतने की।
हम हर चुनाव में इसी प्रकार से मेहनत करते हैं और मैं ही नहीं करता हूं, हमारे भारतीय जनता पार्टी के आदरणीय प्रधानमंत्री जी से लेकर हमारे अमित शाह जी, राजनाथ जी, सभी वरिष्ठ नेता पूरी ताकत से लगते हैं। तो इस चुनाव को भी हम उसी तरीके से लड़ रहे हैं और पूरी ताकत के साथ हम इस चुनाव में उतरे हैं।
आज BJP ने अपना संकल्प पत्र जारी किया, आपने वहां पर शानदार भाषण दिया, बहुत सारी फ्री की योजनाओं का ऐलान किया, मैं उस पर आऊंगी। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अब से थोड़ी देर पहले राज्यसभा में अपना भाषण खत्म किया है और विपक्ष पर जमकर उन्होंने निशाना साधा। पचासी मिनट तक PM बोलते रहे और पचासी मिनट तक विपक्ष नारेबाजी करता रहा। इस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने राजनीतिक संस्कृति को बदल डाला है और वह 140 करोड़ देश के विकास के लिए हर पल हर समय काम कर रहे हैं, जी रहे हैं और उन्होंने भारतीय जनता पार्टी में भी एक प्रेरणा भर करके सभी लोग इस काम में जुटे, इसमें हम लोग लगे हैं और उसी काम को उन्होंने आगे बढ़ाया है। जो आज मैंने दृश्य थोड़ी देर ही देख पाया, उसमें ध्यान में आया कि एक तरफ एक तपस्वी, देश के प्रति समर्पित, हर बारीकियों को, देश की समस्याओं को कैसे सुलझाया गया है उसको प्र, उसके प्रतिबिंब थे वो, वो दिख रहे थे और वो उसके आगे बढ़ाने का जो उनका संकल्प है उसको आगे बढ़ा रहे थे। दूसरी ओर इररिस्पांसिबल ऑपोजिशन, जिसको, जिसको न कोई मेहनत करने की आदत है, न ही विपक्ष किस तरीके से किया जाता है इसका उनको इल्म है, उन्होंने बहुत ही भोंदा और भद्दा प्रदर्शन किया। और यह प्रजातंत्र के लिए, पहले बोलते हो कि चर्चा नहीं करते, जब चर्चा करने आते हैं तो तुम्हारी ये तस्वीर और रहती है। तो this shows that you are fighting a lost battle. और आपका उद्देश्य भारत की जनता नहीं है, आपका उद्देश्य भारत को विकास करने का नहीं है, आपका उद्देश्य भारत के को सामर्थ्यवान देश बनाने का नहीं है, आपका उद्देश्य अपनी कुर्सी हासिल करने का है। और इसलिए आपका फ्रस्ट्रेशन दिखता है, आपका नकारात्मक सोच दिखती है और आपकी, जिसको कहा जा सकता है कि एक तरीके का बहुत ही शॉर्ट साइटेड सोच, और यह प्रजातंत्र को भी एक तरीके से आ, उसकी उसकी मूल विषयों को भी आ, से भी विषयांतर आप हो रहे हैं।
ठीक है, आ, लेकिन विपक्ष हंगामा इसलिए कर रहा है क्योंकि अडानी के मुद्दे पर जेपीसी जांच की वो मांग कर रहा है, सरकार इसके लिए तैयार नहीं है, क्या दिक्कत है?
ऐसा है, सरकार का कोई लेना देना नहीं है, सारी ऑर्गेनाइजेशंस बनी हुई होती हैं, सिस्टम्स बने होते हैं, दे विल टेक केयर. हर एक चीज का टेक केयर गवर्नमेंट ही थोड़ी ना करती है। और इस तरीके से सिर्फ राजनीतिक दृष्टि को लेकर के चलना ये उचित नहीं है।
सरकार को छिपा रही है विपक्ष, ये आरोप लगाते हुए नारेबाजी कर रहा
कभी भी कोई बात को कभी हम लोगों ने न छिपाया, न हम लोगों ने इस तरीके का बात की है। हम हमेशा ट्रांसपेरेंट तरीके से आगे बढ़ते हैं, लेकिन आपकी सोच छोटी है, आपकी दृष्टि छोटी है, आप टारगेटेड तरीके से चलने का प्रयास करते हैं। 130 करोड़ की, 140 करोड़ की जनता इस तरीके से नहीं सोचती।
है। ठीक है, Tripura में हम हैं, यहाँ पर लेफ्ट और कांग्रेस पार्टी का जिस तरह से गठबंधन हुआ है, आगाज हो रहा है tripura election से और उसके बाद इसी साल नौ राज्यों में विधानसभा के चुनाव हैं, तो ये जो गठबंधन है विपक्षी दलों का, क्या वो BJP के लिए बहुत बड़ी चुनौती बनकर आया है?
हमेशा आप कहती हैं समाजवादी पार्टी कांग्रेस पार्टी मिल गई, आपने नतीजे देख लिए। समाजवादी बीएसपी मिल गई, बड़ा लीथल कॉम्बिनेशन हो गया, आपने देख लिया। वेस्ट बंगाल में सीपीएम सीपीआई मिलके जीरो जीरो उनका अंसर रहा। यही यहां भी होगा। इनको ये नहीं समझ में आता कि पॉलिटिक्स मैथमेटिक्स नहीं होती, केमिस्ट्री होती है। केमिस्ट्री जब तक मैच नहीं करती तब तक काम नहीं चलता है। तो केमिस्ट्री को ध्यान में रखना पड़ेगा। ये अननेचुरल अलायंसेस किसी को भी वोट ना ट्रांसफर करते हैं ना कुछ मिलता है। अच्छी बात है, मैं तो तैयार हूं और हमारी पार्टी तैयार है।
डर है आप लोगों के भीतर, क्योंकि दोनों, अगर पिछले साल का वोट बैंक हम देखें, वो जो वोट शेयर रहा था BJP और लेफ्ट में बहुत फर्क नहीं था, लेकिन आप लोगों की सीटें बहुत ज्यादा थी। इस बार ये कॉम्बिनेशन कहीं BJP के लिए Tripura में मुश्किलें ना पैदा कर दे।
चित्रा जी, आप भी यही हैं, हम भी यही हैं, चुनाव के नतीजे आएंगे, आपके ध्यान में आएगा कि ये मैथमेटिक्स कर रहे थे, केमिस्ट्री कुछ और थी। लोग भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट करना चाहते हैं, मोदी जी को ताकत देना चाहते हैं, मोदी जी के द्वारा चलाई गई योजनाओं को कंटिन्यू करना चाहते हैं, अपना विकास चाहते हैं, Tripura का विकास चाहते हैं, और इसलिए वो इन इन भ्रम में फंसने वाले नहीं हैं और नतीजे भी इन बातों को बता।
आप इतने आत्मविश्वास से भरे हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, आप लोगों को डर लगता है चुनावों से? नहीं लगता है? आप कह रहे हैं कि कॉम्बिनेशन कोई भी बन जाए BJP की ही सरकार बनेगी।
चित्रा जी, ये लोग चुनाव तब लड़ते हैं जब कोड ऑफ कंडक्ट लगता है। मैंने बार बार बोला, हम चुनाव उस दिन तैयार कर लेते हैं जिस दिन हमको मैंडेट मिलता है। अगर विपक्ष का मिलता है तो विपक्ष का काम पकड़ लेते हैं, अगर हमको सरकार चलाने का मैंडेट मिलता है तो हम सरकार चलाते हैं और उसी दिन से हम काम शुरू करते हैं। 24 इंटू सेवन इंटू थ्री सिक्सटी फाइव हम काम करते हैं मोदी जी के नेतृत्व में। तो जो हमेशा पढ़ने वाला विद्यार्थी होगा उसको परीक्षा के दिन डर क्यों लगेगा?
हम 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 अच्छी इसी तरीके से काम करते हैं और हम ही नहीं करते हैं, सभी लोग करते हैं, इसलिए कोई डरने की बात।
राहुल गांधी ने भी बड़ी मेहनत की है। भारत जोड़ो यात्रा कन्याकुमारी से वो कश्मीर तक पहुँचे, लाल चौक पर पहुंचकर उन्होंने तिरंगा फहराया। तो राहुल गांधी मेहनत करेंगे तो यकीनन कांग्रेस पार्टी को उसका फायदा होगा, उनमें बहुत बड़ी उम्मीद वो देख रही है।
अच्छी बात है, वो सोचें। अब मैं उनको ये तो नहीं बताने वाला हूँ कि उनकी कमजोरियाँ क्या क्या हैं, वो तो हम समय पर ही बताते हैं। लेकिन अच्छी बात है वो निकले, घर से निकले, ठीक है वो निकले हैं, लेकिन राजनीतिक दृष्टि से मूल प्रश्नों का उत्तर देने में कांग्रेस पार्टी अपने आप में कितनी सीरियस है, ये भारत की जनता जानती है।
त्रिपुरा में एक तरफ कांग्रेस भी है, लेफ्ट भी है, ममता दीदी भी आ गई हैं। त्रिपुर सुंदरी मंदिर को लेकर के आप लोगों ने कुछ करवाया नहीं, यहाँ पर विकास का कोई कामकाज नहीं हुआ, मुख्यमंत्री आप लोग बदल देते हैं। तो ममता बनर्जी भी एक बड़ा फैक्टर है, क्योंकि बंगाल में हमने देखा था चुनाव में क्या हुआ था, तो उनका यहाँ पर आ जाना क्या आप लोगों का खेल बिगाड़ सकता है? और ये जो एक छोटी पार्टी त्रिपुरा जो पार्टी है उसके बारे में अगर आप बता पाए, आपको लग रहा है कि जनजातीय समुदायों के मुद्दे को वो उठा रही है, तो ये पार्टी आप BJP को डेंट कर सकती है?
देखिए, दो तीन बातें हैं। सबसे पहली बात तो आपने ममता जी की की है। ऐसा है कि हम विजन नहीं दे सकते ना, दृष्टि तो दे सकते हैं लेकिन विजन नहीं दे सकते। उनकी सोच, उनका सोचने का ढंग, माता त्रिपुरा सुंदरी पर कितना काम चल रहा है आपने खुद देखा होगा, आपने दर्शन किए होंगे, लेकिन उनको नहीं दिखेगा। उसी तरीके से उनको कोई ये जो हाईवेज बन रहे हैं ये कहाँ दिखेंगे, उनको कहाँ दिखेगा कि बांग्लादेश के लिए रेल के लिए नौ नौ सौ अस्सी करोड़ रुपए दे दिए गए और आज कलकत्ता की डिस्टेंस 36 आवर्स से रिड्यूस होकर के 10 आवर्स हो जाएगी। ये उनको कहाँ दिखेगा? उनको कहाँ दिखेगा कि पाँच साल पहले चित्रा जी आप भी आई होंगी चुनाव में, आपने देखा वो छोटा सा एक एयरपोर्ट होता था, आज क्या भव्य एयरपोर्ट बना है और वो राजा साहब के नाम पर उस एयरपोर्ट को समर्पित किया गया है। आ, हमारे इंटरनेट की दृष्टि से कनेक्टिविटी आज आप देख लीजिए, आज आप हमारे ए, हीरा लेकर के हाईवेज लेकर के चले, इंटरनेट लेके चले, रेलवेज आप देखिए, अगरतला कभी सोचता था कि ऐसा उसका रेलवे स्टेशन होगा, इस तरीके का विकास का काम होगा, ये सब काम चले हैं।
हीरा लेकर भी चल रहे हैं आप लोग।
लेकिन हाँ, ममता जी को दिखेगा नहीं, उनको दिखेगी कौन कास्ट है, कौन धर्म है, कौन क्या है, यही दिखता है, तो उनकी सोच वहीं तक रह जाए।
जनजातीय समुदाय क्या एक बड़ा फैक्टर है?
जहाँ तक जनजातीय समुदाय का सवाल है, जनजातीय समुदाय भी जानता है कि आदिवासी भाइयों के लिए जितना काम मोदी जी ने किया है उतना किसी ने नहीं किया है। और आदिवासी भाइयों का नियम कानून की दृष्टि से भी देखा जाए तो वह केंद्र सरकार ही करने वाली है, इसलिए आदिवासी भाइयों को भी हमारे ऊपर ही विश्वास है। ये पार्टियाँ आती हैं, नए नए लोग आते हैं, इश्यूज को उठाते हैं, इमोशनल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन लोगों का विश्वास हमारे ऊपर है।
ठीक है, आखिरी के दो सवाल और मैं आपसे लूँगी। एक, ये जो फ्री की योजनाएँ हैं, इसको लेकर अरविंद केजरीवाल पर लगातार आप लोग निशाना साधते हैं कि फ्री की बिजली पानी ये सब कर दिया। जब JP Nadda जी त्रिपुरा आकर उसी तरह की घोषणाएँ, आपने फ्री में स्कूटी देने की बात कही, महिलाओं को फ्री में दो सिलेंडर देने का वादा किया, और भी मैं देख रही थी सिलसिलेवार तरीके से, तो BJP भी फ्री की योजनाओं के जरिए एक आदत नहीं डलवा रही है क्या?
जी, आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है। देखिए, there is a difference between freebies and empowerment. हम फ्री बीज नहीं बांटते, हम एम्पावर करते हैं। हमने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना किसको दिया है? उन गरीबों को दिया है अस्सी करोड़ को जो उनको भूखे सोना ना पड़े। ये एम्पावरमेंट है। वो भूखा नहीं सोएगा, मेहनत करेगा, काम करेगा, खड़ा होगा। हमने उज्ज्वला योजना दी है, किसको दी है? गरीब महिलाओं को दी है। हम दो गैस सिलेंडर किसको दे रहे हैं? जो उज्ज्वला के पात्र हैं। हम पांच लाख को दस लाख किसको दे रहे हैं? हम किसी अमीर आदमी को नहीं दे रहे हैं, हम किसी इनकम टैक्स पेई को नहीं दे रहे हैं, हम उन लोगों को दे रहे हैं जो अपने बच्चों को अपनी बीमारी छुपाते थे, ताकि अगर बच्चे को पता चल जाएगा कि बीमार हूं मैं, मेरी मा, मा, माताजी बीमार हैं, तो वो इलाज में लग जाएगा और उसका जमीन बिक जाएगी, खानदान खराब हो जाएगा। ऐसे लोगों को कैंसर से बचाना, बाईपास सर्जरी कराना, ये एम्पावरमेंट है। उसी तरीके से अगर आप देखिए, प्रधानमंत्री ये स्वच्छता अभियान में हम टॉयलेट्स दे रहे हैं। किनको हम टॉयलेट्स दे रहे हैं? उनको दे रहे हैं जो खेतों में जाती थी बहनें। वो नहीं, किसको इच्छा होती है कि वो अपनी डिग्निटी के साथ हर दिन कॉम्प्रोमाइज करे, लेकिन वो कॉम्प्रोमाइज कर रही थी। और इनकी संख्या मालूम है चित्रा जी, ट्वेल्व करोड़। यहां पर मुझे मालूम नहीं, लेकिन वो फोर करोड़ फोर लाख से ज्यादा थी। तो ऐसे लोगों को टॉयलेट देने का मतलब है लाइफ विद डिग्निटी। तो हम जो करते हैं, स्कूटी किसको दे रहे हैं? मेरिटोरियस स्टूडेंट को। क्यों? ड्रॉप आउट्स नहीं होने चाहिए, सेपरेट बच्चों के लिए, गर्ल्स के लिए टॉयलेट्स बनने चाहिए। ड्रॉप आउट का कारण क्या था? इनको सत्तर साल में नहीं पता चला कि लड़कियों के लिए टॉयलेट्स नहीं है, इसलिए ड्रॉप आउट्स हो रहे हैं। उनके लिए हमने सेपरेट टॉयलेट्स बनाए। आज हम उनको मेरिटोरियस स्टूडेंट्स को हम स्कूटी देंगे। आज गरीब परिवारों को पचास हजार रुपए का बॉन्ड देंगे ताकि वो विकसित हो। ये है एम्पावरमेंट। हम ये नहीं कह रहे हैं कि सबको बिजली मुफ्त दे देंगे, पानी मुफ्त दे देंगे, नहीं। हम पानी किसको देंगे? जो नल लगाने की कैपेसिटी नहीं रखता है उसको देंगे। तो हम एम्पावर कर।
चलते चलते एक आखिरी सवाल, कल PM ने लोकसभा में अट्ठासी मिनट तक बोला, आज वो पचासी मिनट तक बोलते नजर आए। बड़े शेरो शायरी वाले अंदाज में आज भी हम सबने देखा कि कीचड़ में से कमल किस तरह से खिलेगा, उसका उन्होंने जिक्र किया। तो प्रधानमंत्री ने क्या आपको लग रहा है कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों में अपने संबोधन के जरिए 2024 के लिए एक बड़ा एजेंडा फिक्स कर दिया है?
ऐसा है, देखिए, प्रधानमंत्री मोदी जी सिर्फ 2024 ही नहीं देखते हैं, प्रधानमंत्री मोदी जी दो की विकसित भारत को देख रहे हैं और उस विकसित भारत की नींव उन्होंने इस आत्मनिर्भर बजट के माध्यम से रखी है और यह लार्जर टारगेट्स लेकर के चलते हैं। भारत की तस्वीर बदलनी चाहिए, हमारी तस्वीर बदले न बदले हम इसकी चिंता नहीं।
चलिए, बहुत शुक्रिया अध्यक्ष जी aajtak से जुड़ने के लिए और इस महत्वपूर्ण सब्जेक्ट पर बातचीत करने के लिए। BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda को आप सुन रहे थे, उन्हें और भी कार्यक्रमों के लिए जाना है। Tripura में BJP ने पूरा जोर लगा दिया है, अब इस जोर का रिजल्ट जब चुनावी नतीजे आएंगे तभी पता चल पाएगा। कैमरा पर्सन संजय कुमार के साथ चित्रा त्रिपाठी, अगरतला, aajtak.